हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं रवि कुमार सक्सेना, आपका अपना छोटा सा प्यारा चैनल नंबर वन classes पे आपका स्वागत है। आज हम एक नए टॉपिक देखने जा रहे हैं जिसका नाम है Fourier Series। अगर आप डिप्लोमा करते होंगे या इंजीनियरिंग करते होंगे तो Fourier Series आपके लिए बहुत ही खास टॉपिक है। जिस तरह से मैथ में, applied मैथमेटिक्स में Fourier Series काफ़ी स्टूडेंट्स को दिक्कत और परेशानी होता है, तो हमने सोचा कि Fourier Series को क्यों ना हम आसान तरीकों से समझा दें। तो आज के वीडियो लेक्चर में हम इंट्रोडक्शन ऑफ Fourier Series बात करेंगे और एक प्रॉब्लम को लेंगे, उसके बाद नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम Fourier Series को कंटिन्यू रखेंगे। तो सबसे पहले Fourier Series का डिफिनीशन को समझते हैं। तो Fourier Series जो है दो शब्दों से बना है, पहला है फोरियर, दूसरा है सीरीज। सबसे पहले हम बात करते हैं कि सीरीज का मतलब क्या होता है। फोरियर को हम बाद में समझेंगे, पहले हम समझते हैं कि सीरीज क्या होता है। तो सीरीज का हमने जो है डेफिनेशन लिखा है, जिस तरह से आप नाइन्थ क्लास में, टेंथ क्लास में, इलेवेंथ में आपने पढ़ा होगा सीरीज क्या होता है, उसी को हम रिमाइंड करते हैं। ए लिस्ट ऑफ नंबर और terms separated by positive और negative sign is called series. यानी कि कोई भी नंबर या टर्म उसको सेपरेशन होता है पॉजिटिव या नेगेटिव से, उसको हम क्या बोलते हैं, सीरीज बोलते हैं। जैसे कि देखिएगा दो प्लस चार प्लस छः प्लस आठ, तो ये क्या है, सीरीज है, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, सीरीज बोलते हैं। उसी तरह से two minus six plus ten minus three plus two, तो ये क्या है, सीरीज है। यानी कि पॉजिटिव नेगेटिव वैल्यू से जो है सेपरेट किया जाए उसको हम बोलते हैं सीरीज, ठीक है। आपने टेंथ या इलेवेंथ क्लास में एपी जीपी पढ़ा होगा, उसमें आपने सीरीज को डेफिनेटली पढ़ा होगा। तो सीरीज का मतलब आपको समझ में आ गया। अब हम बात करते हैं Fourier Series। Fourier Series क्या है, तो यहां पर हमने जो है सिंपल सा डेफिनेशन लिखा है, a series whose each and every terms is either sine और cosine is called Fourier Series। यानी कि वैसा सीरीज जिसमें साइन और कोसाइन का टर्म होगा उसको हम बोलते हैं Fourier Series। ध्यान दीजिएगा मेरे प्रिय छात्रों, वैसा टर्म जिसमें साइन और कोसाइन का सीरीज होगा उसको हम बोलते हैं Fourier Series। जैसे कि ध्यान दीजिएगा यहाँ पर जो हम लिख रहे हैं, जैसे cos zero x plus cos one x plus cos two x, तो यहाँ पर जो है cos का जो है सीरीज चल रहा है। उसी तरह से प्लस प्लस जो है ये इन्फिनिटी तक जाएगा, इसलिए हम डॉट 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 किए हैं। उसी तरह से sine zero x plus sine one x plus sine two x plus dot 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 infinity तक आप लिख सकते हैं। यानी कि यहाँ पर cos और साइन का जो है सीरीज चल रहा है। A series whose each and every terms is either sine or cos is called Fourier Series। अब हम इसको में क्या करते हैं कि जैसे कि cos जीरो एक्स है तो इसमें हम जो है कुछ कांस्टेंट टर्म से मल्टीप्लाई कर देते हैं। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर जो है आपका कांस्टेंट टर्म जी ए जीरो है, यहाँ पर ए वन है, उसी तरह से यहाँ पर ए टू है, ठीक है, ठीक है। उसी तरह से मान लीजिए A three cos three x हो जाएगा। अगर हम साइन की बात करें तो ये कांस्टेंट लेते हैं, मान लीजिए बी नोट यानी कि B zero sine zero x, B one sine one x यानी कि B two sine two x, यानी कि यहाँ पर ध्यान दीजिएगा A naught A one A two क्या है, तो यहाँ पर जो है हमने cos x cos two x cos zero x इसके साथ हमने क्या किया है, मल्टीप्लीकेशन किया है। उसी तरह से बी जो है B naught B one B two ये जो है हमने साइन के साथ मल्टीप्लीकेशन किया। अगर हम यहाँ पर ध्यान दें मेरे प्रिय छात्रों ध्यान दीजिएगा, कॉस जीरो एक्स का वैल्यू क्या होता है तो वन होता है, तो कॉस जीरो एक्स का वैल्यू वन होता है तो यहाँ पर बचेगा ए नोट, ठीक है, यानी कि ए नोट बचेगा। अब यहाँ पर जो है एक इक्वेशन आता है जिसको बोलते हैं आइलर्स इक्वेशन। तो आइलर्स इक्वेशन जो है Fourier Series में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो यहाँ से जो है आइलर्स इक्वेशन निकलता है ए नोट बाई टू, यहाँ पर A naught by two plus summation of n equal to one से infinity a n cos n x, ठीक है, यानी कि यहाँ पर देखिएगा ए नोट के बदला में जो है यहाँ पर ए नोट बाई टू लिखा गया है, इसी से इक्वेशन आता है plus a one a two, ठीक है, यानी कि a one a two a three a four a five ऐसे करके जो है इन्फिनिटी तक जाएगा, इसलिए हमने लिखा है ए एन, ठीक है, ए एन, तो एन के जगह पर ए वन होगा, टू होगा, थ्री होगा, फोर होगा, सिक्स होगा, ठीक है, इन्फिनिटी तक जाएगा। उसके बाद cos one x cos two x plus cos three x plus cos four x, इस तरह से यानी कि एन तक जाएगा, यानी कि कॉस एन एक्स, ठीक है, कॉस एन एक्स। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, summation of n equal to one से इन्फिनिटी तक a n cos n x, ठीक है। उसी तरह से अगर हम बी वाला टर्म को देखें तो b naught sine zero x, तो साइन जीरो का वैल्यू क्या होता है, जीरो होता है, यानी कि ये वाला टर्म तो जीरो हो जाएगा। तो कहाँ से शुरू होगा, तो b one sine one x plus b two sine two x plus b three sine three x, ऐसे ऐसे करके इन्फिनिटी तक जाएगा। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, summation of n equal to one से इन्फिनिटी तक b n sine n x, ठीक है, यानी कि अगर वन रखेंगे तो b one sine one x हो जाएगा, अगर टू रखेंगे तो b two sine two x हो जाएगा, अगर थ्री रखेंगे फिर b three sine three x हो जाएगा। तो इसको हम जो है इस तरह से लिख सकते हैं। तो वहां से जो है आपका अगर हम टोटल हमने कहा किया तो यहाँ से आइलर्स इक्वेशन बनता है f of x equal to a naught divided by two, ध्यान दीजिएगा इंपॉर्टेंट फार्मूला है, f of x equal to a naught divided by two plus summation of n equal to one से इन्फिनिटी तक a n cos n x plus summation of n equal to one से इन्फिनिटी तक b n sine n x, ठीक है। Fourier Series का जितना भी क्वेश्चन रहेगा, जितना भी क्वेश्चन रहेगा, सब जो है इसी पर जो है आपका आंसर जो है आधारित रहेगा। ध्यान दीजिएगा my dear students, पहले फाउंडेशन को हम मजबूत कर लेते हैं ताकि आपको जो है आगे समझने में दिक्कत नहीं होगा। Fourier Series का जितना भी आंसर लिखेंगे इसी फॉर्मेट में लिखेंगे। अब आपके मन में सवाल उठता होगा कि सर हम ए नोट कैसे फाइंड करेंगे, और हम जो है बी एन कैसे फाइंड करेंगे, ए एन कैसे फाइंड करेंगे। सवाल अच्छा है आपका, मन में सवाल अगर उठता होगा तो अच्छी सवाल है, क्योंकि यहाँ पर ए नोट आ रहा है, यहाँ पर ए एन आ रहा है, यहाँ पर बी, बी एन आ रहा है, ठीक है। तो कॉस का तो हम उसी तरह से जो है हम लोग लिख देंगे, लेकिन A N B N A naught का वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे, उसके लिए फार्मूला है। देखिए ए नोट फाइंड के लिए, फाइंड करने के लिए फार्मूला है one divided by pi, one divided pi integration of alpha से अल्फा प्लस टू पाई। अभी जो हम इसी तरह से जो हम लिमिट लिखे हैं, क्वेश्चन में आपका लिमिट दिया रहेगा, ठीक है, लिमिट पर भी हम चर्चा करेंगे। तो क्वेश्चन में जो लिमिट दिया रहेगा वो होगा f of x d x, यानी कि ए नोट फाइंड करने के लिए जो क्वेश्चन में जो लिमिट रहेगा वो लिमिट चढ़ेगा, लोअर लिमिट अपर लिमिट, यानी कि इंटीग्रेशन का लिमिट चढ़ जाएगा f of x d x, ठीक है। जो क्वेश्चन का एफ ऑफ एक्स होगा उसका जो है इंटीग्रेशन कर देना है और जो लिमिट रहेगा वो हो जाएगा। अगर ए नोट, अगर ए एन फाइंड करना है, ठीक है, ए एन फाइंड करने के लिए फॉर्मूला है वन बाई पाई अल्फा से अल्फा प्लस टू पाई। ध्यान दीजिएगा यहाँ पर हम इसी तरह से लिमिट लिखे हैं, लिमिट जो क्वेश्चन में रहेगा वो होगा, ठीक है। अगर लिमिट है माइनस पाई से पाई तो यहाँ पर माइनस पाई से पाई होगा, ठीक है, जो लिमिट रहेगा वो होगा। अगर जीरो से टू पाई है तो जीरो से टू पाई होगा। ए एन का फॉर्मूला है f of x cos n x d x, इसको हमको क्या करना है, इंटीग्रेशन करना है, यानी कि क्वेश्चन में एफ ऑफ एक्स दिया रहेगा उसको कॉस एन एक्स से मल्टीप्लाई कर देना है और उसका जो है इंटीग्रेशन करना है। अब देखिए कैसे आया, तो ए एन के साथ क्या मल्टीप्लाई है, तो कॉस एन एक्स है, यानी कि ए एन के साथ क्या आ रहा है, कॉस एन एक्स आ रहा है, इसलिए f of x into cos n x d x हमें इंटीग्रेशन करना है और लिमिट दिया रहेगा उसको लिमिट दे देना है और बाहर में जो है वन बाई पाई से मल्टीप्लाई होगा। उसी तरह से बी एन का फॉर्मूला है वन बाई पाई अल्फा से अल्फा प्लस टू पाई जो भी लिमिट रहेगा f of x sine n x d x. यहाँ से जो है बी एन के साथ क्या लगा है, साइन एन एक्स लगा है, तो ध्यान दीजिएगा यहाँ जो है बी एन के लिए हो जाएगा f of x sine n x d x. सभी में देखेंगे तो one by pi one by pi one by pi जो है बाहर में है, यानी कि मल्टीप्लीकेशन में है, तो सबका फार्मूला में वन बाई पाई मल्टीप्लीकेशन में होगा, ठीक है। ए नोट के फार्मूला में केवल एफ ऑफ एक्स होगा, ए एन के फार्मूला में f of x cos n x होगा, डी एक्स होगा, बी एन के फार्मूला में f of x sine two n x d x होगा और लिमिट जो रहेगा वो होगा। अभी आपको समझ में आ गया कि Fourier Series क्या होता है, Fourier Series को किस फॉर्मेट में लिखते हैं, ए नोट कैसे निकालते हैं, ए एन कैसे निकालते हैं, बी एन कैसे निकालते हैं, और Fourier Series का डिफिनीशन समझ में आ गया, आइलर्स इक्वेशन आपको समझ में आ गया। अभी हम कुछ इंपॉर्टेंट टर्म जो आपको समझाना जरूरी है उसको हम समझा देते हैं, उसके बाद जो है धीरे धीरे जो है समझाते हुए हम आपको क्वेश्चन में ले चलेंगे। तो चलिए हम देखते हैं। अभी हम बात करने जा रहे हैं Fourier Series रेंज के बारे में। जैसे देखिए दो रेंज होता है, पहला होता है फुल रेंज, दूसरा होता है हाफ रेंज। अब फुल रेंज क्या होता है उसको समझिए। फुल रेंज में अगर हम पाई लिमिट की बात करें तो पहला लिमिट हो सकता है जीरो से टू पाई, या तो इस तरह का रहेगा, या तो माइनस पाई से पाई रहता है, ठीक है।
अगर हम कांस्टेंट लिमिट की बात करें तो जीरो से टू सी रहेगा या जीरो से टू एल रहेगा, ठीक है, या माइनस सी से सी रहेगा। देखिए यहाँ पर जो है मान लीजिए आपके पास जीरो है, ये पाई है, ठीक है, उसके बाद जब यहाँ आता है तो टू पाई हो जाता है। तो फुल रेंज कहने का मतलब यहाँ से स्टार्ट किया, यानी जीरो से, तो जीरो से चला तो यहाँ पर पाई पहुंचा, उसके बाद टू पाई पहुंचा, यानी कि ये क्या किया, फुल रेंज हो गया, ठीक है, ये इस तरह का जो है फुल रेंज कहलाया। उसी तरह से माइनस पाई से पाई में भी फुल रेंज हो जाता है। जैसे देखिए यहाँ हो गया जीरो और यहाँ हो गया पाई, ठीक है, तो यहाँ पर जो है पॉजिटिव पाई है तो नेगेटिव पाई भी इधर ही आता है। तो यहाँ पर क्या है माइनस पाई, तो माइनस पाई यहाँ से शुरू किया तो माइनस पाई से प्लस पाई, यानी कि ये भी फुल रेंज हो जा रहा है, ठीक है। तो फुल रेंज में जो है आपका लिमिट क्या होता है, जीरो से टू पाई या माइनस पाई से पाई को हम लोग फुल रेंज का जो है लिमिट कहते हैं, ठीक है, फुल रेंज हो गया। उसी तरह से जीरो से टू एल हो गया या जीरो से टू सी हो गया, माइनस सी से प्लस सी हो गया, तो ये जो है कांस्टेंट लिमिट रहेगा। तो इस तरह अब हम हाफ रेंज में आते हैं। हाफ रेंज में अगर पाई लिमिट के बात करें तो जीरो से पाई, क्योंकि ये हाफ रेंज का हो गया। जैसे यहाँ देखिए जीरो है, यहाँ पाई है, ठीक है, तो जीरो से पाई ये क्या हुआ, हाफ रेंज हो गया। उसी तरह से जीरो से सी ये क्या हो गया, हाफ रेंज हो गया। तो इसको समझाने का मतलब हमको क्या है, आप जो है यहाँ पर लिमिट में ध्यान दीजिएगा, माइनस पाई से प्लस पाई, यहाँ पर जो है आपको कभी-कभी जो है Fourier Series में जो है एडवांटेज मिलेगा। क्या एडवांटेज एडवांटेज मिलेगा आपको, ये फैसिलिटी मिलेगा कि ऑड और इवन फंक्शन के रूप में आपको फैसिलिटीज मिलेगा, उसमें जो है आपको डायरेक्ट जो है आप क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। इसलिए ध्यान रखिएगा, माइनस पाई से पाई वाला जब क्वेश्चन रहेगा तो उसको जो है ऑड और इवन फंक्शन का फैसिलिटी लेकर जो हम क्वेश्चन को आसानी तरीके से सोल्व कर सकते हैं। उसको जो है जब आगे पढ़ाएंगे तो हम आगे जो है सॉल्यूशन के रूप में इसको हम अप्लाई करेंगे। तो अभी जो है कुछ फार्मूला देखते हैं, उसके बाद हम कुछ क्वेश्चन को लेंगे, तब जो है आपको Fourier Series अच्छा रीति से समझ में आएगा। तो चलिए हम कुछ फार्मूला को पहले और समझ लेते हैं। चलिए Fourier Series समझाने से पहले कुछ फार्मूला को बताना हमने इंपॉर्टेंट समझा, इसीलिए हमने कुछ फार्मूला को लिखा है। आप उस फार्मूला को जानते होंगे, फिर भी हम चाहते हैं कि आपको रिवीजन हो जाए। जैसे कि अगर इंटीग्रेशन निकालना रहे वन डी एक्स तो क्या होता है एक्स प्लस सी, ई का power a x d x का इंटीग्रेशन क्या होता है तो ई का पावर ए एक्स, उसके बाद जो है एक्स के साथ जो मल्टीप्लिकेशन में रहेगा वो डिवीजन में आ जाएगा, यानी कि ए प्लस में सी तो लग जाता है, वो तो कसम खा के आया हमने बताया था, ठीक है। उसी तरह से x का पावर n D x का इंटीग्रेशन क्या होता है तो x का power n plus one divided by n plus one plus में सी हो जाएगा। Sine a x d x का इंटीग्रेशन क्या होता है तो sine a x d x का इंटीग्रेशन होता है माइनस कॉस ए एक्स, उसके बाद x के साथ क्या है तो a है तो डिवीजन में a आ जाएगा, प्लस में c लग जाएगा। उसी तरह से cos a x d x का फार्मूला क्या होता है इंटीग्रेशन का, तो साइन ए एक्स हो जाएगा, डिवाइडेड बाई ए हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा, दो फार्मूला जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये बाकी जो है एक से लेके पाँच तक आपको मालूम था, छठा और सातवां फार्मूला न्यू है, इसको ध्यान दीजिएगा। ई का power a x into sine b x d x का फार्मूला क्या होता है, ठीक है। इंटीग्रेशन ऑफ ई का power a x into sine b x d x का फार्मूला होता है ई का power a x divided by a square plus b square into a sine b x minus b cos b x, ठीक है, प्लस में सी लग जाएगा। इसको हम u into we के फार्मूला से नहीं तोड़ सकते हैं, इसीलिए हमने जो है स्पेशल फार्मूला है, इसीलिए हम आपको बता रहे हैं। उसी तरह से e का power a x cos b x d x का फार्मूला क्या होता है, फिर से सुन लीजिएगा, e का power a x cos b x d x का फार्मूला होता है e का power a x plus sorry divided by a square plus b square, ठीक है, into a cos b x plus हो जाएगा बी साइन बी एक्स, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, साइन रहेगा तो पहले साइन से शुरू होगा और माइनस होगा, अगर कॉस रहेगा तो पहले कॉस से शुरू होगा और प्लस होगा, यानी कि ए साइन बी एक्स तो साइन का फार्मूला है, ए कॉस बी एक्स तो कॉस का फार्मूला है। साइन के फार्मूला में माइनस आएगा, कॉस के फार्मूला में प्लस आएगा, ठीक है, बस यही फर्क है। और यहाँ पर साइन हुआ तो यहाँ कॉस हो जाएगा, यहाँ कॉस हुआ तो यहाँ साइन हो जाएगा। ये दोनों फार्मूला जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आपको जो है हमेशा तंग करेगा, इसलिए आप ये दोनों फार्मूला को याद रख लीजिएगा। उसके बाद जो है कुछ बच्चे जो है काफ़ी कमज़ोर होते हैं, कमज़ोर की बात नहीं है, कुछ बच्चों का जो है बेसिक जो है क्लियर नहीं होता है, इसलिए हम सोचे कि पहले हम बेसिक को भी क्लियर कर दें। साइन पाई का वैल्यू जीरो होता है, साइन पाई रहेगा यानी कि sine one pi, sine two pi, sine three pi, sine four pi, जितना भी पाई रहे साइन में अगर पाई लग गया तो zero, sine zero zero, sine pi zero, सब जो है जीरो होगा। यानी कि साइन एन पाई रहे, टू एन पाई रहे, थ्री एन पाई रहे, जो भी रहे साइन के साथ हमेशा जीरो होता है। साइन जो है बहुत सीधा फंक्शन होता है, ठीक है, साइन जो है बहुत सीधा होता है। कॉस जो है थोड़ा बहुत टेढ़ होता है, ठीक है, कोई को होता है ना, कोई को जन्म से जो है टेढ़ होता है, शकल से जो है टेढ़ लगता है, उसी तरह से कॉस जो है हमेशा टेढ़ जैसा दिखता है। जैसे कॉस जो है देखिए ध्यान दीजिएगा, कॉस एन पाई, ठीक है, कॉस एन पाई का फॉर्मूला होता है माइनस वन का power n, cos n pi का फॉर्मूला होता है माइनस का पावर एन। अब देखिए एन के जगह पर अगर हम जीरो रखें तो कॉस जीरो का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, माइनस वन का पावर जीरो यानी कि वन। कॉस वन पाई का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो माइनस वन का पावर एन, तो एन के जगह पर क्या है वन, तो माइनस वन का पावर वन यानी कि माइनस वन। अगर हम टू रखें एन के जगह पर तो कॉस टू पाई का वैल्यू क्या होगा, तो माइनस वन का पावर स्क्वायर यानी कि वन हो जाएगा, प्लस में वन हो जाएगा। अब ध्यान दीजिएगा cos two n pi, cos two n pi यानी कि एन के जगह पर क्या रख रहे हैं टू एन, तो यहाँ पर माइनस वन का पावर टू एन, तो माइनस वन का पावर टू एन यानी कि टू जो है इवन नंबर है, तो इवन को अगर हम माइनस से स्क्वायर करते हैं तो पॉजिटिव आता है, इसलिए वन हो जाएगा। हम पूछे कि cos n plus one into pi का वैल्यू क्या होगा, तो सबसे पहले कॉस एन पाई का वैल्यू क्या होता है माइनस वन का पावर एन, यानी कि कॉस एन के जगह पर क्या है तो एन प्लस वन, यानी कि माइनस वन का पावर एन प्लस वन हो जाएगा। उसी तरह से cos n minus one into pi का फार्मूला क्या हो जाएगा, तो माइनस वन का पावर एन माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से जो है आपको हमेशा जो है Fourier series में ये सारा चीज काम आएगा। पहले जो है सावधानी हटी तो दुर्घटना घटी, आपने जो है रेलवे लाइन पर जो है लिखा हुआ सुना होगा, ठीक है, जहां पर क्रॉसिंग करते हैं वहां पर सुना ही होगा, इसलिए सावधानी नहीं हटना चाहिए ताकि दुर्घटना नहीं घटे, इसलिए हम पहले ही फार्मूला बता दे रहे हैं, ठीक है। ये हमेशा जो है आपको काम करेगा। ध्यान दीजिएगा, sine two n plus one into pi by two, sine जो है इतना सीधा, इतना सीधा है बेचारा, क्या कहें इसको, ठीक है। साइन के साथ अगर पाई लग गया ना तो हमेशा जो है जीरो होगा, ठीक है, यानी कि sine two n plus one का वैल्यू इंटू पाई का वैल्यू जो है जीरो होगा। उसी तरह से cos two n plus one into pi by two का वैल्यू माइनस वन का पावर एन, ध्यान दीजिएगा, cos two n plus one into pi by two का वैल्यू माइनस कॉस का पावर एन। दो गो चीज और याद रखिएगा, ये तो हम आपको बताए थे ट्रिगो में, sine minus theta minus sine theta, my dear student, sine minus theta minus sine theta, cos minus theta cos theta, यानी कि साइन में अगर माइनस थीटा है तो माइनस रहेगा, कहे ना कि कॉस के साइन जो है कितना सीधा होता है, अगर माइनस है तो माइनस से लिखता है, ये इतना टेढ़ है कि cos minus theta equal to cos theta होता है, ठीक है, इसलिए कॉस को हमेशा याद रखिएगा, इसको छोड़िएगा नहीं एग्जाम में, चाहे कहीं भी रहे। अब हम चलते हैं Fourier series का क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन को हम गर्दा उड़ाते हैं, क्वेश्चन हम एक लेंगे, एक ही क्वेश्चन लेंगे, अगला वीडियो लेक्चर में और क्वेश्चन को सोल्यूशन करेंगे, क्योंकि इसमें हमने इंट्रोडक्शन बताया, काफ़ी बच्चों को हम थोड़ा सा रिलैक्सेशन देते हैं। आप जो है पहले इसको गो थ्रू कीजिए, अच्छा से वीडियो को देखिए, उसके बाद अगला वीडियो लेक्चर लाएंगे, डायरेक्ट जो है क्वेश्चन नंबर टू से हम इंटर करेंगे। तो ये क्वेश्चन लेते हैं, चलिए हम क्वेश्चन डालते हैं। क्वेश्चन कहता है find the Fourier series expansion of periodic function f of x equal to x, limit दिया है एक्स का माइनस पाई से पाई तक, ठीक है, और f of x plus two pi equal to f of x. अब क्वेश्चन को समझिए, सबसे पहले जो है एफ ऑफ एक्स दिया है और लिमिट दिया, पहले इसको समझिएगा, ठीक है। लिमिट क्या है, माइनस पाई से प्लस पाई तक। क्वेश्चन का जो आंसर का जो फॉर्मेट आएगा इस तरह से आता है, f of x equal to a naught divided by two plus summation n equal to infinity a n cos n x plus summation of n equal to one से infinity b n sine n x, इस तरह से होता है। अभी ध्यान दीजिए, सबसे पहले हम ए नोट निकालते हैं। तो ए नोट निकालने का फार्मूला हमने आपको बताया था, वन बाई पाई माइनस पाई से पाई तक, लिमिट क्या दिया है, माइनस पाई से पाई तक, ठीक है। F of x d x, बताइए कि एफ ऑफ एक्स के बदला में क्या है, आप ही बताइए क्वेश्चन को देख के। तो एफ ऑफ एक्स के बदला में एक्स है, तो यहाँ पर लिख दीजिए एक्स डी एक्स। कुछ करेला है, मैथ इतना आसान होता है, काहे बच्चा लोग को हार्ड लगता है, हमको समझे में नहीं आता है, ठीक है। F of x d x, अब इसको हम सोल्व करेंगे तो ए नोट का वैल्यू निकल जाएगा, यानी कि वन बाई पाई एक्स का अब x का पावर वन है यानी कि x square हो जाएगा डिवाइडेड बाई टू हो जाएगा, ठीक है। लिमिट क्या तो माइनस पाई से पाई तक, ठीक है, यानी कि वन बाई टू पाई हो गया। अभी लिमिट क्या हो जाएगा तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा माइनस पाई से पाई तक। तो यहाँ से ध्यान दीजिए, अभी लिमिट चढ़ाएंगे, ठीक है, तो a not equal to one by two pi, ठीक है, ब्रैकेट। अभी सबसे पहले अपर लिमिट, तो अपर लिमिट क्या है तो पाई, तो पाई का स्क्वायर तो पाई हो जाएगा, ठीक है, पाई का square pi, minus lower limit, ठीक है, माइनस लोअर लिमिट, तो माइनस का स्क्वायर तो प्लस हो जाएगा यानी कि माइनस पाई हो जाएगा, ठीक है, तो पाई माइनस पाई तो जीरो, जीरो इंटू एनीथिंग तो जीरो हो जाएगा, यानी कि ए नोट का वैल्यू जो है जीरो आ गया। ए नोट का वैल्यू क्या आ गया, जीरो आ गया। अभी जो है ए नोट का वैल्यू निकालने आ गया, हम यहाँ पर क्वेश्चन को आंसर को लिख देते हैं a naught equal to zero. अब हमको निकालना है ए एन, तो ए एन भी निकाल लेते हैं, ठीक है, चिंता करने की क्या बात है, ए एन निकाल लेते हैं। तो ए एन का फार्मूला क्या है, तो सबसे पहले फार्मूला लिखेंगे, तो one by pi integration of जो लिमिट दिया है वो तो माइनस पाई से पाई दिया है, ठीक है, ये एफ ऑफ एक्स यानी कि एफ ऑफ एक्स के बदला में क्या है तो एक्स, तो f of x into cos n x, ठीक है, तो cos, cos n x d x, ठीक है। अब देखिए ये तो इस तरह से सोल्व नहीं होगा, ये तो आपका जो है इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स का फार्मूला लगेगा। तो इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स का फार्मूला जानते हैं, हमने आपको सिखाया था, ठीक है, u into we का, यानी कि जब दो फंक्शन जो है एक ही साथ में जो है मल्टीप्लिकेशन में रहे तो u into we का फार्मूला होता है, u को जो है उसी तरह से छोड़ देते हैं और v का जो है इंटीग्रेशन करते हैं माइनस साइन के साथ, इंटीग्रेशन ऑफ u का जो है डिफ्रेंसिएशन करते हैं, v का जो है फिर से इंटीग्रेशन करते हैं, जो आंसर आता है उसका जो है फिर से हम इंटीग्रेशन करते हैं, यही तो फार्मूला है। U into we का फार्मूला क्या होता है, u को हम उसी तरह से लिखते हैं, v का इंटीग्रेशन करते हैं माइनस साइन के साथ, इंटीग्रेशन का साइन लगाते हैं, सबसे पहले u का डिफ्रेंसिएशन, v का इंटीग्रेशन, बाकी जो बचेगा उसका जो है इंटीग्रेशन करते हैं। तो ये वाला फार्मूला यूज करेंगे यहाँ पर, ठीक है। इंटीग्रेशन बाय पार्ट जो है, अगर आप वीडियो नहीं देखे होंगे तो आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो है u किसको मानेंगे, v किसको मानेंगे, इसके लिए जो है आइलेट रूल लगाते हैं। तो आइलेट हमने सिखाया था, तो आइलेट के अनुसार जो है u इसको मान लेंगे यानी x को, अभी जो है cos n x को मान लेंगे। फार्मूला जो है हम यहाँ पर आपको लिख दिए हैं, इस फार्मूला में हम यूज करके जो है आगे का प्रोसेस करते हैं। वन बाई पाई, ठीक है, देखिए u यानी कि x हो गया, v का इंटीग्रेशन तो cos n x का इंटीग्रेशन क्या होगा, हो जाएगा तो साइन हो जाएगा, यानी कि sine n x divided by n, ठीक है, sine n x divided by n, उसके बाद माइनस है तो माइनस साइन दिए, integration d u by d x यानी कि u का डिफ्रेंसिएशन यानी कि x का डिफ्रेंसिएशन वन, उसके बाद v का इंटीग्रेशन यानी कि फिर से cos का करेंगे तो क्या हो जाएगा तो साइन हो जाएगा, sine n x divided by एन, ठीक है। अभी जो है यहाँ पर डी एक्स है तो डी एक्स हो गया। अभी जो है यहाँ पर जो है क्या है, लिमिट क्या है, तो माइनस पाई से पाई तक, ठीक है। एक बार और जो है सिंप्लीफिकेशन करते हैं तो यहाँ पर हो जाएगा one by pi, one by pi x into sine n x divided by n. यहाँ पर ध्यान दीजिएगा माइनस है तो माइनस, साइन का इंटीग्रेशन करना है, ठीक है। तो साइन का इंटीग्रेशन जो है आपका क्या होता है, माइनस कॉस होता है, ठीक है। यानी कि आपका हो जाएगा यहाँ पर जो है minus cos n x divided by n square, ठीक है। अब उसके बाद लिमिट है माइनस पाई से पाई तक, माइनस पाई से पाई तक, यानी कि आपका जो है one by pi, one by pi x. अभी जो है अगर हम चाहें तो लिमिट चढ़ा देते हैं, एक्स के जगह पर अगर पाई रखेंगे और साइन के साथ मल्टीप्लिकेशन है तो आंख मूंद के हम यहाँ पर जीरो लिखेंगे, ठीक है। सबसे पहले अपर लिमिट चढ़ाते हैं, यानी कि अपर लिमिट जो है अगर साइन के साथ जो है अगर पाई भी चढ़ाएंगे तो भी जीरो होगा और यहाँ जो है माइनस पाई भी चढ़ाएंगे तो भी जीरो होगा। तो साइन का जो है आप सीधा, तो इतना सीधा फंक्शन उसको हम गोड़ लगते हैं, ठीक है, साइन को इतना सीधा फंक्शन, यानी कि अपर लिमिट और लोअर लिमिट दोनों के साथ जीरो होगा। तो इसको खेला को खत्म कीजिए, कॉस के साथ आते हैं, ठीक है। तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। अभी अपर लिमिट जब चढ़ाएंगे तो यहाँ पर हो जाएगा cos n pi divided by n square, ठीक है, cos n pi divided by n square. उसके बाद माइनस लोअर लिमिट, यानी कि माइनस करेंगे तो cos n pi divided by n square. ए भैया ए दीदी दोनों एक ही टर्म है, यानी कि दोनों जो है कैंसिल होगा, यहाँ पर जो है जीरो आ जाएगा, यानी कि ए एन का वैल्यू भी जीरो आ गया। लीजिए हम यहाँ पर ए एन का भी वैल्यू जीरो लिख दिए। कोई डाउट है, कोई डाउट है तो बोलिए, हम फिर से समझा देते हैं। देख लीजिए, सबसे पहले हमने ए एन का फार्मूला लिखा one by pi x into cos n x d x. अब ये कहाँ से आया, तो f of x into cos n x d x यहाँ से आया, ठीक है। एफ ऑफ एक्स के जगह पर एक्स था, उसके बाद cos n x d x लिख दिए। अब यहाँ पर you into we का फार्मूला लगाएं, you into we का फार्मूला लिख दिए ताकि आप भुला गए होंगे फिर से आपको रिवीजन हो जाए। यू को उसी तरह से लिखते हैं, वी का इंटीग्रेशन करते हैं माइनस साइन के साथ, आप जो है यू का डिफ्रेंसिएशन और वी का इंटीग्रेशन, जो बचेगा उसका फिर से इंटीग्रेशन, ठीक है। तो यहाँ हमने सॉल्व किया तो ए एन का वैल्यू जीरो आया। अभी आप इसको लिख लीजिए। अब हम चलते हैं बी एन में, तो चलिए हम बी एन देखते हैं। चलिए बी एन निकालते हैं। तो बी एन का फॉर्मूला क्या होता है, वन बाई पाई, यहाँ पर लिमिट दिया है माइनस पाई से पाई तक, ठीक है। एफ ऑफ एक्स, तो एफ ऑफ एक्स क्या है, एक्स है, into sine n x d x, यानी कि sine n x d x, ठीक है। अब यहाँ पर you into we का फार्मूला लगेगा, तो सबसे पहले वन बाई सबसे पहले हम फार्मूला लिख लेते हैं, u into v d x का फार्मूला क्या होता है, u को छोड़ते हैं, v का इंटीग्रेशन करते हैं माइनस साइन के साथ। सबसे पहले जो है d u by d x होता है, ठीक है, उसके बाद v का इंटीग्रेशन, उसके बाद जो आंसर आएगा उसके बाद जो है ओवरऑल जो है इंटीग्रेशन होता है। तो इस फार्मूला को हम यूज करके हम यहाँ पर u मानते हैं x को, v मानते हैं sin n x को, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा वन बाई पाई, ठीक है, वन बाई पाई यूज करेंगे x, तो x उसी तरह से लिखा जाएगा क्योंकि u है, v का इंटीग्रेशन यानी कि sin n x का इंटीग्रेशन क्या होगा, तो sin का जो है माइनस होता है, तो minus cos n x divided by n हो गया, ठीक है, ये इस तरह से मल्टीप्लिकेशन में हो गया। उसके बाद माइनस तो minus d u by d x, x का तो वन होगा तो वहाँ पर वन हो गया, ठीक है। उसके बाद इंटीग्रेशन v d x, सबसे पहले v क्या है sin n x है, तो sin का क्या हो जाएगा minus cos n x divided by n square, ठीक है, और डी एक्स हो गया। अब इसको फिर से सिंप्लीफाई करते हैं, ठीक है, फिर से अगर हम सिंप्लीफाई, यहाँ पर माइनस पाई से पाई लिमिट भी चढ़ा देते हैं, फिर से अगर सिंप्लीफाई करेंगे कि b n equal to one by pi, ठीक है, यानी कि minus minus x cos n x, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर माइनस है cos n x divided by n square का क्या होगा, तो माइनस साइन हो जाएगा, तो minus sine n x divided by n square, ठीक है, उसके बाद लिमिट चढ़ जाएगा माइनस पाई से पाई तक, यानी कि बी एन इक्वल टू, ध्यान दीजिएगा, b n equal to one by pi, ठीक है, वन बाई पाई, इसको क्या लिख सकते हैं, x cos n x, x cos n x plus sine n x, ठीक है, n x divided by n square minus pi से पाई तक, ठीक है, माइनस पाई से पाई तक। ध्यान दीजिए कॉस और साइन का फंक्शन है, ठीक है, तो साइन में जो है माइनस पाई चाहे प्लस पाई कुछ भी चढ़ा दीजिएगा तो वो जीरो हो जाता है, ठीक है। हम एक शॉर्टकट ट्रिक आपको बता रहे हैं, आप चाहिए तो इसको लिमिट चढ़ा के कीजिएगा, ठीक है। साइन इतना सीधा है कि उसको हम हाथ जोड़ते हैं, ठीक है, ये हमेशा जो है जीरो हो जाएगा, तो साइन वाला को छोड़ देते हैं क्योंकि वो जीरो हो जाएगा। तो कॉस वाला को अगर करेंगे तो b n equal to one by pi, ठीक है, x into cos n x और माइनस पाई से पाई तक, ठीक है। हम जो है शॉर्टकट में चल रहे हैं, आप जो है चाहिएगा तो लिमिट चढ़ा सकते हैं। इसको हम इरेज करते हैं और यहाँ पर जो है हम आंसर निकालते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, अब बी एन इक्वल टू, ठीक है, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर जो है बाई में एन था, यहाँ पर एन छूट गया है, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका वन बाई पाई, ठीक है, वन बाई पाई, एक्स के जगह पर क्या रखेंगे, पाई, तो यानी कि pi pi cos n pi, ठीक है, n pi divided by n, ठीक है। उसके बाद जो है अपर लिमिट हो गया माइनस लोअर लिमिट, यानी कि माइनस लोअर लिमिट, तो पाई के जगह एक्स के जगह पर पाई रखेंगे तो minus pi minus pi into cos n n minus pi, ठीक है, cos n minus pi divided by n. तो यहाँ से क्या हो जाएगा, तो b n equal to one by pi, ध्यान दीजिएगा पाई हो गया, कॉस एन पाई का वैल्यू क्या होता है, तो माइनस वन का पावर एन, यानी कि पाई इंटू माइनस वन का power n divide by n. उसी तरह से ये जो है माइनस है, उसके बाद जो है ये minus minus cos minus theta क्या होता है, कॉस थीटा होता है, और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो plus pi into minus one का power n divided by n हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि वो भी वही है, ठीक है, कॉस एन पाई है तो ये भी हो जाएगा, पाई हो गया ये, उसके बाद माइनस वन का पावर एन, तो यहाँ से दोनों चीज़ एक है यानी कि टू हो जाएगा, तो b n equal to one by pi, और पाई से पाई जो है कैंसिल हो जाएगा, तो पाई से पाई कैंसिल हो गया, यानी कि टू इंटू माइनस वन का power n divide by n, ठीक है। तो पाई से पाई कैंसिल हो गया तो आपका क्या बचा, बी एन इक्वल टू हम यहाँ पर लिख देते हैं, तो बी एन इक्वल टू आपका हो गया two into two by n into minus one का पावर एन, ठीक है। अब हम जो है फाइनल आंसर लिखते हैं, तो फाइनल आंसर क्या हो जाएगा, तो फाइनल आंसर आपका क्या हो जाएगा my dear students, देखिए ए नोट का वैल्यू जीरो आया है, ए एन का वैल्यू जीरो आया है, यानी कि ये वाला भी जीरो हो जाएगा, ये वाला भी जीरो हो जाएगा, तो बचेगा क्या, तो f of x equal to आपका बचेगा summation of n equal to one से इन्फिनिटी तक बी एन, तो बी एन का वैल्यू क्या आया है टू बाई, तो यानी कि summation of n equal to one से infinity two by n into minus one का पावर एन, ठीक है, माइनस वन का power n into sine n x, ठीक है, साइन एन एक्स हो गया। तो इसको हम टू को बाहर कर देते हैं, तो two summation n equal to one से infinity one by n into minus one का power n into sine n x, ठीक है, यही आपका क्या हो गया आंसर हो गया, यही आपका आंसर हो गया। तो इस तरह से जो है आप किसी भी क्वेश्चन का सॉल्यूशन कर सकते हैं। आज के वीडियो लेक्चर में इतना ही, अगले वीडियो लेक्चर में इसी को हम कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए हम विदा लेते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।